Hi everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए दिवाली के लिए कुछ खास तरह की नई टिप्स लेकर आई हूँ। तो इस ट्रिक से हम दीपावली में पानी से दिए जलाएंगे। हाँ जी, पानी से दिए जलाएंगे। आप देखेंगे इस दिवाली आपको कितने कम खर्च में आप ढेरों दिए इस तरह से जला सकते हैं और ये दिए बुझते नहीं हैं। डेढ़ से दो घंटे, तीन घंटे तक इसी तरह से लगातार जलेंगे। तो चलिए हम इसे देखते हैं, इसे कैसे हम अरेंज करेंगे। तो इसी तरह की नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और फैमिली वालों के साथ शेयर करें। तो यहाँ पर मैंने दो दिए लिए हैं, ये नए वाले दिए हैं और ये दिए मीडियम साइज़ के हैं। तो आपको या तो इसी तरह के मीडियम साइज़ के दिए लेने हैं या फिर आप इनसे जो बड़े वाले दिए आते हैं उन्हें भी यूज में ले सकते हैं। अगर आप छोटे दिए लेंगे तो ये ज़्यादा देर तक नहीं जलेंगे, जल्दी ही बुझ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको मीडियम साइज़ के या फिर बड़े दिए ही लेने हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, जिस बर्तन में आपको दिए या फिर दिया जलाना है उसमें पानी भर लेना है। तो यहाँ पे मैंने दो दिए लिए हैं और एक कांच की कटोरी ली है। पानी आप इसमें पहले ही भर कर रख लें। पानी इसमें पहले भर के क्यों रखना है, इसका भी एक रीज़न है, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। उससे पहले हम बाती तैयार कर लेनी है। अगर आपके पास तैयार बाती है तो आप वो ले लीजिएगा, लेकिन मेरे पास लंबी वाली बाती आज नहीं है तो मैं बना लेती हूँ और इसी बहाने से आपके साथ मैं बाती बनाने की एक ट्रिक भी शेयर कर रही हूँ। जिसे बाती बनानी नहीं आती है वो आराम से बना पाएंगे। आपको लेनी होगी एक अगरबत्ती। अगरबत्ती पे ये जो लगा हुआ होता है मसाला, इसे आपने हटा देना है, इजीली निकल जाता है, क्योंकि हमें चाहिए होगी इसमें लगी हुई स्टिक। अगर आपके पास नीम की स्टिक है, मतलब कोई और स्टिक है साफ़ सुथरी ऐसी स्टिक जिसको आप पूजा में यूज कर सकते हैं, वो स्टिक ही ले सकते हैं। लेकिन सबसे बेस्ट है आप अगरबत्ती की ही ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि पूजा में ही अगरबत्ती यूज होती है तो पूजा के कामों में ही आपने इसका यूज करना चाहिए, थोड़ा सा सफाई से और थोड़ा सा श्रद्धा से। हमें ये काम करने होते हैं दोस्तों, क्योंकि ये सभी हम देवी देवताओं के आगे जलाते हैं दिया बाती को। तो आप पहले ध्यान रखें, हो सके तो आपको अगरबत्ती की ही आपको स्टिक लेनी है, ये मैं आपको रिकमेंड करूँगी। अब यहाँ पे देखिए मैंने स्टिक ली थी और इसके ऊपर से थोड़ी सी मैंने रुई लगा दी थी और थोड़ा सा इसको इस तरीके से देखिए फोल्ड कर लेते हैं तो आराम से ये बाती बन जाती है। रुई बहुत अच्छे से इक्वली इस पर फैलती है। तो इस तरह से आपकी बाती एक ही साइज़ की बनेगी, ना छोटी ना बड़ी ना मोटी, आप हिसाब से अपने लिए बना सकते हैं। तो बाती बनाने का तरीका भी मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। मैं यहाँ पे आपके साथ कई सारी चीज़ें एक साथ शेयर कर रही हूँ, एक ही वीडियो में आपको कई सारी जानकारी मिल जाएंगी। तो इस तरह से इन्हें बनाना बहुत ही इजी है और इस तरह से आप ढेरों बातियाँ बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो दिवाली के दिए जलाने के लिए आपको ढेर सारी बातियाँ चाहिए। वैसे तो बनी बनाई बाती आती है, पर बहुत से लोग बनी हुई बातियों का यूज नहीं करते हैं, घर में ही बनाना पसंद करते हैं। तो इस ट्रिक से आप ढेरों बातियाँ बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब देखिए आपके घर में इस तरह का ढक्कन ज़रूर मिल जाएगा, आप इस तरह का ढक्कन ले लीजिएगा। मैंने पेप्सी की बोतल का ढक्कन लिया है, अगर आपके पास और कोई बोतल है तो आप उसका ढक्कन यूज में ले सकते हैं। तो इस ढक्कन के अंदर हमें एक होल कर लेना है। मैंने एक कील को गर्म करके इसमें छेद कर लिया है।
आप चाहे तो पिन या फिर किसी और चीज़ की मदद से इसमें छेद कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, अब हमें चाहिएगी एक सेफ्टी पिन। तो ये पिन भी हमें चाहिए और इसको मैंने थोड़ा सा खोल दिया है इस तरीके से। तो तीन तरह के दिए मैं आपको जलाकर दिखाऊंगी और तीनों बातियां मैंने तैयार कर ली हैं। अब देखिए दोस्तों, इनको सेट कैसे करना है ये भी मैं आपको बता देती हूँ। दिवाली के लिए बहुत ही अच्छा सा जुगाड़ है, क्योंकि हर कोई चाहता है कम बजट में अपने घर में रोशनी कर सके, दिए जला सके। और ये दिए जो मैं बना रही हूँ दोस्तों, ये डेकोरेट के लिए बना रही हूँ, पहले ही बता रही हूँ। वैसे भी हम दीपावली पर अपने घरों में दिए जलाते हैं, सजाते हैं घर को अच्छे से, तो आप इस हिसाब से बना सकते हैं। देखिए दोस्तों, अब हमें करना क्या है, आपके पास कोई भी आर्टिफिशियल फ्लावर है या फिर कोई स्टोन वगैरह है, कुछ भी ऐसी चीज़ है, मतलब आप उसे पानी में डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास कुछ फ्लावर है, ये ओरिजिनल फ्लावर है प्लांट वाले। तो दो चार फूल थे मेरे पास, ये मैंने पानी के अंदर डाल दिए हैं। इस तरह से बहुत ही अच्छे लगते हैं, सुंदर लगते हैं। तो इस तरह से हम डेकोरेट कर सकते हैं। तो आप इस तरह से डाल दीजिएगा, पानी थोड़ा सा ऊपर तक रहेगा तो ये इसमें भीगे रहेंगे और सुंदर लगेंगे। तो ये जो मैंने ढक्कन लिया था, मैंने इसके अंदर बाती डाल दी है और दियों में मैंने एक एक चम्मच के करीब ऑयल डाल दिया है। ज़्यादा नहीं यूज करना है, सिर्फ एक चम्मच के करीब ऑयल डालेंगे। अब आप कहोगे आपने ऑयल के लिए तो मना किया है। हाँ दोस्तों, मैंने ऑयल के लिए मना किया है। आप ऑयल को बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, आप ऑयल की जगह मोमबत्ती का यूज कर सकते हैं। मोमबत्ती हमें किस तरह से लेनी है, मोमबत्ती को हम पिघलाकर और ऑयल की तरह इस्तेमाल करेंगे। जब आप मोमबत्ती को थोड़ा सा पिघला लेते हैं, पानी फॉर्म में आ जाती है, लिक्विड फॉर्म में। जब मोमबत्ती, उस मोमबत्ती के पानी में आपने इन बातियों को अच्छे से डुबो लेना है, फिर आपने इस तरीके से सेट कर लेना है। तो सिंपल सी बात है, आपको ऑयल की कहीं ज़रूरत ही नहीं पड़ने वाली। और अगर आप इस तरह से मोमबत्ती का यूज नहीं करना चाहते हैं तो कम तेल में भी ये दिए जला सकते हैं। देखिए मैं इसे जलाकर भी दिखा देती हूँ। कहते हैं ना कि पानी में जलती नहीं है, डूब जाती है, तो बाती तो नहीं डूबती है दोस्तों। अगर आप सही से बनाते हैं, सही से वर्क करते हैं तो बिल्कुल भी बाती नहीं डूबती है। और ध्यान रखें ज़्यादा लंबी बाती ना बनाएं, क्योंकि मैंने अभी लंबी लंबी बाती आपको बना के दिखाई थी, लेकिन एक बाती में से दो बाती मैंने कर ली थी, मतलब थोड़ी सी निकाल दी थी, क्योंकि ज़्यादा लंबी बाती होती है वो सही से जल नहीं पाती है। इसलिए अब देखिए दोस्तों, ये आप कहीं पर भी रखिएगा, चाहे किसी टेबल पे रखिएगा जला के या फिर कहीं भी सजा कर आप इसको रख दीजिएगा। ये देखने में बहुत ही ज़्यादा यूनिक लगते हैं, आपका मन खुश हो जाएगा। और ये जो मैंने थोड़ा सा इसमें ऑयल डाला है दोस्तों, ये घंटों तक ख़त्म नहीं होता है, यकीन मानिए घंटों तक जलता रहता है। अगर आप सही से बनाओगे तो मैं इस तरीके से हर साल बना के रखती हूँ। और अगर आपको लगता है थोड़ा सा ऑयल ख़त्म हो रहा है तो आप थोड़ा सा ऑयल इसमें और डाल दीजिए, हल्का सा, लेकिन ध्यान रहे ऑयल आपको एक ही जगह पर डालना है, पूरे में फैलाकर ऑयल नहीं डालना है। दिया हो या फिर किसी भी कटोरी में आपने दिया जलाया है, इस बात का भी आप ध्यान रखें। तो इस तरह आप मोमबत्ती से भी जला सकते हैं।
दोस्तों आपकी मर्जी है। और ये देखिए जब ये जला के आप रखेंगे तो कितने सुंदर लगेंगे। और हाँ, पानी हम इसमें क्यों डालते हैं मैं आपको बताती हूँ। तो पानी में जलता हुआ दिया ये अलग ही रोशनी देता है, बहुत ज़्यादा ही सुंदर सा लगता है। और एक कारण इसका होता है, मैं बताती हूँ। पानी में दिया जलाने का जो दिया होता है ना हमारा, अगर हम ऑयल के साथ ही दिया जलाते हैं तो पूरा ऑयल वो सोख लेता है। और रखे रखे कभी कभी आपने देखा होगा ऑयल भी नीचे निकल जाता है दिए के। तो जब आप पानी में दिया जलाएंगे तो पानी ही वेस्ट होगा, अगर होगा तो। पहली बात तो होता नहीं है। ये ऑयल जो है आपका पूरा यूज होगा, यानी कि पूरा जल जाएगा पानी में। पानी इसमें इसलिए डालते हैं ताकि हमारा जो दिया है रात भर जल सके। तो आप इस तरीके से पानी का दिया जला सकते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।